Hello friends, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो कि आपके exams के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपको सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखना है और पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है, जिससे कि आपको सभी क्वेश्चंस इसी वीडियो में याद हो जाएंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोज़ के अपडेट्स टाइम पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन है कि भारत का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है। दोस्तों भारत का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? ऑप्शन है ग्यारह प्रतिशत, बारह प्रतिशत, तेरह प्रतिशत और चौदह प्रतिशत। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है ग्यारह प्रतिशत। ठीक है, भारत का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय है? तो ऑप्शन नंबर ए ग्यारह प्रतिशत भाग पर्वतीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि भारत का कितना प्रतिशत भाग पहाड़ी है। दोस्तों भारत का कितना प्रतिशत भाग पहाड़ी है? तो ऑप्शन है अठारह प्रतिशत, उन्नीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत या फिर इक्कीस प्रतिशत। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है अठारह प्रतिशत। दोस्तों भारत का अठारह प्रतिशत भाग पहाड़ी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट है कि भारत का कितना प्रतिशत भाग पठारी है। दोस्तों भारत का कितना प्रतिशत भाग पठारी है? ऑप्शन है अट्ठाईस प्रतिशत, उनतीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या फिर इकतीस प्रतिशत। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है अट्ठाईस प्रतिशत। दोस्तों भारत का अट्ठाईस प्रतिशत भाग पठारी है, यानी कि जो पठार वाला हिस्सा है वह अट्ठाईस परसेंट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है कि कितना प्रतिशत भाग मैदानी है। दोस्तों भारत का कितना प्रतिशत भाग मैदानी है? ऑप्शन है forty three percent, forty four percent, forty five percent या फिर फोर्टी सिक्स परसेंट, यानी कि दोस्तों तिरालीस परसेंट, चवालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट या फिर छियालीस परसेंट। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है तैंतालीस परसेंट। ठीक है, तैंतालीस प्रतिशत दोस्तों भारत का जो भाग हुआ है मैदानी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि भूवैज्ञानिकों के मुताबिक जहां आज हिमालय पर्वत है वहां पहले क्या था। दोस्तों भूवैज्ञानिकों के मुताबिक जहां आज हिमालय पर्वत है वहां पहले क्या था? ऑप्शन है टेथिस सागर, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी, भूमध्य सागर। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है टेथिस सागर। ठीक है दोस्तों, जहाँ पे आज हिमालय है वहाँ पर पहले टेथिस सागर हुआ करता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिमालय की उत्पत्ति का सिद्धांत क्या है? ऑप्शन है प्लेट विवर्तनिकी, कोहवर के सिद्धांत, मैकाले का सिद्धांत, घूर्णन गति का सिद्धांत। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है प्लेट विवर्तनिकी। दोस्तों हिमालय की उत्पत्ति का सिद्धांत option number A is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट है कि हिमालय पर्वत श्रेणियों को कितने भागों में बांटा गया है? दोस्तों हिमालय पर्वत श्रेणियों को कितने भागों में बांटा गया है? तो ऑप्शन है तीन, चार, दो, पाँच। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है तीन। दोस्तों हिमालय पर्वत श्रेणी को तीन भागों में बांटा गया, कौन कौन सी? तो दोस्तों आपको जो पहली है बृहद हिमालय या फिर हिमाद्री, लघु हिमालय या हिमाचल श्रेणी, शिवालिक हिमालय या बाह्य हिमालय। दोस्तों ये तीनों ही हिमालय श्रेणी के भाग हैं, ठीक है। दोस्तों आपको इनके नाम भी पूछे जा सकते हैं, जैसे बृहद हिमालय को हिमाद्री के नाम से भी जाना जाता है, इस टाइप से, ठीक है। और दोस्तों शिवालिक हिमालय को बाह्य हिमालय के नाम से भी जाना जाता है और लघु हिमालय को हिमाचल श्रेणी भी कहा जाता है। तो आपको सारे नाम याद रखने हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? दोस्तों बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन है 6000 मीटर, बहत्तर सौ मीटर, पचपन सौ मीटर या फिर पैंतालीस सौ मीटर। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है 6000 मीटर। बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई 6000 मीटर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि विश्व की सर्वाधिक ऊंची चोटियां किस श्रेणी में पाई जाती हैं? विश्व की सर्वाधिक ऊंची चोटियां किस श्रेणी में पाई जाती हैं? ऑप्शन है बृहद हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक हिमालय या फिर हिमाचल श्रेणी। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है बृहद हिमालय। विश्व की सर्वाधिक ऊंची चोटियां बृहद हिमालय में पाई जाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट आपका कि बृहद हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोस्तों बृहद हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ऑप्शन है माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, मकालू, डोडा बेटा। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है माउंट एवरेस्ट, जिसको कि सागर माथा भी कहा जाता है, ठीक है। तो बृहद हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि बृहद हिमालय की दूसरी चोटियों के क्या नाम है? दोस्तों बृहद हिमालय की दूसरी चोटियों का क्या नाम है? तो ऑप्शन है कंचनजंगा, मकालू, धौलागिरी, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, नंदा देवी या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है जो कि है उपरोक्त सभी, ठीक है। दोस्तों जो आपके देख रहे हैं कंचनजंगा, मकालू, धौलागिरी, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, दोस्तों ये सभी ही बृहद हिमालय की चोटियां हैं, ठीक है। बृहद हिमालय की चोटियां हैं ये सभी, उपरोक्त सभी इज द राइट आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि नंदा देवी चोटी किस राज्य में आती है? दोस्तों नंदा देवी चोटी किस राज्य में आती है? ऑप्शन है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, बिहार। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है उत्तराखंड। दोस्तों नंदा डे नंदा देवी जो है कि उत्तराखंड की एक प्रमुख चोटी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट है कि नंदा देवी चोटी किस हिमालय का हिस्सा है? दोस्तों नंदा देवी चोटी किस हिमालय का हिस्सा है? ऑप्शन है कुमाऊं हिमालय, काराकोरम श्रेणी, उत्तरी हिमालय, ट्रांस हिमालय। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है कुमाऊं हिमालय, ठीक है। नंदा देवी चोटी कुमाऊं हिमालय का भाग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको कंफ्यूज होता ही है। इसमें पूछा है भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन है कंचनजंगा, धौलागिरी, नंदा देवी, अन्नपूर्णा। दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है कंचनजंगा, जो कि है दोस्तों भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है कंचनजंगा चोटी कहाँ स्थित है? ऑप्शन है सिक्किम और नेपाल की सीमा पर, बिहार और पंजाब की सीमा पर, पंजाब और नेपाल की सीमा पर, या फिर नेपाल और बिहार की सीमा पर। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है सिक्किम और नेपाल की सीमा पर, ठीक है। कंचनजंगा चोटी दो की जो कि दोस्तों भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है भारत का सबसे ऊंचा शिखर कौन है? दोस्तों भारत का सबसे ऊंचा शिखर कौन है? तो ऑप्शन है mount K two, mount Everest, Nanda Devi, Annapurna. तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है जो कि है माउंट केटू। दोस्तों इसको माउंट गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों यह भारत का सबसे लंबा है, लेकिन दोस्तों यह जो केटू स्थित है यह पाक अधिकृत कश्मीर जो कि है वहाँ पर स्थित है माउंट केटू, ठीक है। जबकि दोस्तों जो कंचनजंगा है वह सिक्किम वाले हिस्से में स्थित है जो कि भारत का हिस्सा है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जो भारत में स्थित है वह है कंचनजंगा। दोस्तों जो भारत का सबसे ऊंचा शिखर वह है माउंट केटू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि माउंट केटू कहाँ स्थित है? दोस्तों यही क्वेश्चन मैंने आपको बताया। माउंट केटू कहाँ स्थित है? ऑप्शन है काराकोरम श्रेणी, पाक अधिकृत कश्मीर, लद्दाख श्रेणी, जास्कर श्रेणी या फिर ट्रांस हिमालय। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है काराकोरम श्रेणी, पाक अधिकृत कश्मीर, ठीक है। Option number A is the right answer. Next question पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि लघु हिमालय या हिमाचल श्रेणियों का विस्तार भारत में कहाँ है? तो ऑप्शन है मुख्य हिमालय के दक्षिण में, मुख्य हिमालय के उत्तर में, मुख्य हिमालय के पूर्व में या फिर मुख्य हिमालय के पश्चिम में। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो कि है मुख्य हिमालय के दक्षिण में, ठीक है। लघु हिमालय या हिमाचल श्रेणियों का विस्तार मुख्य हिमालय के दक्षिण में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हिमाचल श्रेणियों की औसत ऊंचाई कितनी है? हिमाचल श्रेणियों की औसत ऊंचाई कितनी है? तो ऑप्शन है सैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर, बाईस सौ से पच्चीस सौ मीटर या फिर पचपन सौ से पैंसठ सौ मीटर या फिर चार हज़ार से पाँच हज़ार मीटर। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, सॉरी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है जो कि है सैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर, ठीक है। हिमाचल श्रेणियों की औसत ऊंचाई सैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर की होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट है, हिमाचल श्रेणियों में मुख्य रूप से कौन सी श्रेणियां शामिल हैं? ऑप्शन है पीर पंजाल, धौलाधर, नागटिब्बा, महाभारत या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है हिमाचल श्रेणियों में मुख्य रूप से शामिल हैं ऑप्शन नंबर डी जो कि है उपयुक्त सभी। ठीक है, यानी कि दोस्तों पीर पंजाल, धौलाधार, नागटिब्बा और महाभारत ये सभी दोस्तों हिमाचल श्रेणियों की प्रमुख श्रेणियां हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपको याद रखना है उपयुक्त सभी इज़ द राइट आंसर. तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया। दोस्तों अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों अपने फ्रेंड में जरूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।